हेलो गाईज स्वागत एकबर फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल फैंटसी बस पे हम यहाँ बात करेंगे कॉमन वेल्थ गेम्स 2022 जो स्टार्ट हो रहा है पहला मैच इसका अस्ट्रेलिया वोमेन और इंडिया वोमेन के बीच में खेला जाएगा तो इसके बारे में फ फुरी में आपको टेलिग्राम पे दे जिते हैं तो टेलिग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फुरी है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्षन और कॉमेंट सेक्शन में तो जल्दी से जाएए और जुड़ जाएगा यह जो मैच है एस बेस् प्लेयर्स रहते हैं हां लेकिन एक चीज ध्यान रखिए अगर किसी टीम में वर्ल्ड क्लास बैट्समन है तो उनके लिए थोड़ा सा पीच रिपोर्ट एहम रहेगा लेकिन वह पर्टिकुलर प्लेयर के लिए अभी अगर आप देखेंगे तो वुमेंस के यहां पर जो मैच चेज नहीं हो पाया यहां पर 228 बना चेज नहीं हो पाया यहां पर 169 बना चेज हो गया यहां पर 170 बना चेज नहीं हो पाया यानि कि जब बड़ा स्कोर बनता है तो चेज होने में थोड़ी डिफिकल्टीज होती है बात रहे स्पिन और पेसर्स की क्या रेसियो रहता है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इस्पिनर्स 15 पेशर्स 44 विकेट यानि पेशर्स डॉमिनेट करते हैं देखो बल्लेबाजी के लिए खराब विकेट नहीं है अगर खुद बल्लेबाज खराब नहीं खेले हैं क्योंकि आपने देखा होगा वूपर 180-180-200 स्कोर भी बना है ठीक है प्लास इनिशियल मॉवमेंट रहता है पेशर्स के लिए लेकिन यह वोमेंज का गेम है यहाँ पर आप देखेंगे इस्पिनर्स जो विकेट टिकिंग इस्पिनर है वो हर मैच में विकेट लेते हैं इसलिए मैं कहता हूँ कि पिच रिपोट इतना है नहीं रहता है बट फिर भी अगर आप इस्टेटिकल विउ देखना चाते हो तो देख सकते हो हैट टो हैट की बात करें तो दोनों ही टीमों के बीच में 22 मुकाबले खेले गए हैं 16 मुकाबले अस्टुलिया ने इंडिया ने 6 जीते हैं और रैंकिंग आप देख सकते हैं एक जो निउज करती इंडियन टीम इसके अलाव यह दोनों ही टीम के बैटिंग बॉलिंग मीटाइल है कौन राइट हैंडर है कौन लेफ्ट हेंडर है कौन सिपनर लेफ्ट आम और्थ्लोक्स रजिस्वरी को या इश्पिनर यानि लेफ्लिभरेक स्पिनर यह एघ्टम फास्ट मीडियम प्रोबेबल प्लेंग 11 भी है यहाँ पर यह अलावा जो अभी मैच हो रहा था इसका यह पर उसके अलावा जो अभी मैच हो रहा था उसमें लोग इपरी और इनमें से डी ब्राउन को खिला रहे थे एक्स्ट्रा बॉलर को खिला रहे थे ईपरी को नहीं खिला रहे थे थीक है तो अगर यह हो सकता है का पता इपरी को खिला ले डी ब्राउन को 따 चांसे जोसे डी ब्राउन चांस एगी तब ताहिला मेघराद चौते नंबर पर आएगी ठीक है यह छीज थोड़ा सा ध्यान ल प्लियर एलिशा हैली बैथ मुनी मैग लेनिंग अलियास पैरी ताहिला मैगराथ एलिशा गार्डनर उसके बाद जैस जोनसन एक इंग और यहां पर इनके लिए इंपॉर्टेंट प्लियर है रिसेंट इसकोट जो अभी यह लोग आयलेंड और पाकिस्तान के एगेंस्ट मैच खेल रहे थे यह उसी का है जैसे बैथ मुनी ने पैंतालिस नौर इग्यारा का स्कोरिंग किया था जैस चोनसने लास्ट मज में चार विकेट लिया है तो वह मैं आपको टेलिग्राम पर इंफॉर्म कर दूंगा तो टेलिग्राम से जूड़ जाएगा लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है अब जो इनके लिए अच्छे का से बालिंग डालते हैं अब एक चीज और है अगर यह लोग डी डालेंगे उसके लावाँ जो कैरी गार्डनर और ताहिला में गरती लोग सेयर करेंगे यह सब भी हो सकता है गार्डनर और ताहिला में करत को बहुत कम ओवर मिले निकॉला करी के जादा चांसे रहेंगे जब बॉलिंग डालने के तो यह चीज थोड़ा सा ध्यान रखना जैसा भी होगा प्लेंग लेवन आपको बता दे जाएगा बाइक इनके जो उपन बॉलर स्कर्ट डी ब्राउन जोनसन देथ में देखो फिक्स नहीं रहता है इनके वैसे प्रॉपर देथ की बॉलर अगर हम बात करें तो एक सोरी हम स्कर्ट और जैस जोनसन होने चाहिए ब उसके अलावा यहां से बेत मुनी 37 का एवरेज है अलियास पर 28 है रिचल लेन 27 का एवरेज है उसके बाद गार्डर और 23 का एवरेज है 15 में 30 विकिट भी है यहां पर ग्रेस इरी छे विकिट और 13 की एवरेज चैला में ग्राथ वर्ल 2.20 आई इंटरनेसिंटनल में यानी क कि 247 का आवरेज आप देख रहेंगे लेकिन यह मोस्ट आप टाइम आउट नहीं हुई है रेट स्वाई यह अवरेज जितना ज्यादा और अभी बहुत कम मचेश भी खेले और चार इनिंग में बैटिंग आई इसलिए ठीक है चार विकेट भी है उसके अलावा यहां पर एन आठ मच में 10 विकेट निकॉला कैरी 23 में 26 में 18 विकेट है अब इंडियन टीम की बात करें तो इंडियन टीम में भी एक प्रॉब्लम है कि यह लोग यह एस मैगना को इन्होंने अभी चांस दिया था जो सिलंका के गेंस इन्हों का मैच हुआ था तो वो टी 20 में वट एस मै इसमें अगर इंपोर्टेंट प्लेयर देखेंगे तो एस मंधाना सैफाली वर्मा हर्मन पीत को और दीप्ति शर्मा राजेश्वरी गाएक और पूना मियादो आराधा है तो अभी आप देख रहेंगे क्या सब इंपोर्टेंट प्लेयर है हम सब को कैसे ले सकते हैं जब ह सब्सक्राइब किया था उसके बाद रेनुका सिंग वंडे में ठीक थी बट ओडियाए में ठीक परफोर्मेंस किया था सिलंका गेंस्ट बट टीट्वेंटी में कुछ खास नहीं कर पाई थी तोना मियादा हो थोड़ा सा फॉर्म से स्ट्रगल कर रही है गाएकवार ठीक कि ठाक चल रही है उसके अलावा जमाईमा थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रहते लेकिन बल्लेबाजी विकेट पर अच्छा कर लेती है हर्मन पीत को और अच्छा कर रही थी उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे सफाली वर्मा कभी कबार बॉलिंग डाल रही थी बट लोग मेगना सिंग को खिला लें फिर यहाँ पर मेगना सिंग अगर ओवर सियर करेंगे कोई भी ओवर सियर करेगा जो भी महेंगा साबित हो रहा है तो हर्मन पीत को और के खाते में जाएंगे यह चीज़ ध्यान रखना इनके भी देथ बॉलर कंफर्म नहीं है वैसे तो अगर देखा जाए तो इंडियन टीम से गाइकवाड और पूना मियादा आती है बट यह लोग रेनुगा सिंग को भी यूज कर सकते हैं क्योंकि रिसेंटली इन्होंने अच्छी बॉलिंग किये रिप्ति सर्मा भी आती है बट इनको साथ रिप्ति सर्मा गाइकवाड और अभी क्या पता नहीं किसको यूज करें तो कहना मुस्किल होगा और एक चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पर इनकी टीम में इंडियन टीम में रिचा घोस खेलती है पहले विकेट कीपिंग करती थी अभी याच्छी का भातिया खेलती है तो यही विकेट क बंदना यहां से इंपोर्टेंट है ठीक है उसके बाद यहां पर देखेंगे सफाली वर्मा 24 का एवरेज है जमाइमा 27 का एवरेज है मेगना ने टीटवेंटी इंटरनेसल में कुछ खास नहीं किया बट इंटन डोमिस्टिकली काफी टेलेंटिड मानी जाती 21 का एवरेज है इसने राना 15 का एवरेज है इनका और उसके बाद यहां पे दो विकेट है लेकिन नहीं खेलेंगे इसके बद गाए क्वार्ड है यहां पर आप देखेंगे तो 45 विकेट है 36 मैच में राधा यादो 43 मैच में 56 कूनम याद लेनुका सिंग 6 मैच में 3 विकेट इसके तो यहां पर देख सकते हैं जो कि आपको मदद कर सकता है थोड़ा सा प्लेयर सेलेक्शन में यहां पर देखेंगे इंडियन टीम के प्लेयर्स के बारे में सब्सक्राइब देखेंगे इसके अलावा बॉलिंग से बात करें तो यहां पर अलियास पहरी है जो कि बीस मैच में बाइस विकेट है जैस चॉनसन पंदरा मैच में सोला मेगन इसकाट नौ मैच में तेरा अलियास गार्डनर यहां पर आप देखेंगे ग्यारे मैच में नौ विकेट है एंड अगर हम बात करें इंडियन टीम की तरब से तो गाइकवार दस मैच में पंदरा पूना मियादव साथ में बारा दीपती सर्मा दस में बारा उसक स्मालज के इसकंट मेल से चाहर वनफंद्र चाहर घ्शियर के तौर कि एक पिक रहेंगे देखो रिजन इनका इन क्या है और कि निभू है हो डौह को जरू अककर सकते आप का रिसेंट फर्म उतना अच्छा नहीं है और थोड़ी सी हेट और मिस्ट टाइप की प्रियर है अभी थोड़ा सा स्ट्रगल भी कर रही है रिसेंटली लेकिन इनके पास एक विकेट कीपिंग का वो रहेगा बैकप जो विकेट कीपिंग स्किल से पॉइंट्स दे सकती है प् पूरा समय मिलते हैं यहां पे समय ना मिलने के चलते हैं तेजी से रन बनाना पड़ता है स्ट्राइक रेट मेंटेन करने के चिक्कर में कभी कबार जल्दी आउट हो जाती है अगर रिचागोस खेलती है और यह विकेट कीपिंग करती है तो आप एक रिस्क ले सकते हो ग्र तो आप एक रिस्क ले सकते हैं लेकिन मिनी जील में ठीक है उसके बाद यहां से देखो बैठ मुनी वन अब तब मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर ऑफ असुलियन टीम और मोस्ट अब टाइम अपना विकेट जल्दी नहीं देती है स्कोरिंग करके जाती है तीजी से भी रन बनाती है ओपिन करेंगी मस्ठप पिक रहेंगी उसके बाद मैगलेनिंग यह वन अब तब बैस्ट बैट्स मैंने असुलियन टीम की ठीक है बैकबॉन है दस में से छे-सात मैच में आपको यह स्कोरिंग करते हो दिखेंगी मस्ठप पिक रहेंगी वन डाउन आएंगी ठी पिक रहेंगी यह इनके पास चमता है बड़ा स्कोर करने की थोड़ा सा इन्होंने अपने आपको अलग-अलग लेवल पर प्रूफ भी किया हुआ है जैसे कि 100 में एक टाइम खेल रहे थी वोमेंस में वहां पर भी अच्छा किया है डबलू भी विल में खेला है वहां पर इंडियन टीम अभी इंडिया में जो डबलू टी चैलेंज हुआ है उसमें भी अच्छा किया है कुल मिला कि इन्होंने अपने अलग-अलग लीग में प्रूफ कर रखाए खुद को इंडियन टीम में अभी भरोसे मंद नहीं है क्योंकि पहले तो यह वन डाउन खेलती थी अभी अगर इसमेगना खेलेंगी तो यह फिर ट्री डाउन आ रही है तो वहाँ पे यह तेजी स्रंण बनाने के चक्कर में कभी कबार आउट हो जाती है हाला कि यह जानी जाती क्योंकि स्कूरिंग के लिए ठीक है लेकिन थोड़ा सा भरोसा इसलिए कम होता है क्योंकि बै हाला कि आगर यह जब तक रहेंगे पिछ पे आपको रंच स्कूर करके देंगी पार्ट टाइम गेंबाजी करती है अब रिसेंट टाइम में गेंबाजी भी क्यों यह से लंका गेंगे अगेंस लेकिन देखो गेंबाजी से जाधा उमिद मत रखना क्योंकि एक रियर दिख अभी तो इनका कुछ कह नहीं सकते है अपनी बैटिंग से लेकिन यहां पर इंटरनेशनल अभी तक प्रूफ नहीं कर पाई है डबलूटी ट्वेंटी चैलिज में एक पारी अच्छी खेली थी लेकिन उसके लंका के अगेंस्ट फ्लॉप हुई है तो ज्यादा कुछ कह न साथ ना खेले हर्मेंट प्रित को और मस्था पिक इनफर्म प्लेयर है इंडियन टीम से बॉलिंग भी करेंगी यहां पर मोस्ट अब टाइम आपको एक से दो वर बॉलिंग करते हो देखेंगी अस्ट्रेलियन कंडिशन में खेली हुई है डबलू बीवेल में इनका भी पर प्रित इन बाजी दे देती है प्लस बल्लेबाजी से अगर बल्लेबाजी आई तो बहुत कम आपको देखने मिलेगा कि जल्दी आउट होके जा रही है ठीक है तो मस्था पिक फरस्ट बल्लेबाजी में कप्तानी ऑप्शन भी पुज़ा बस्त्रा कर नई खेलेंगी कोवी के लिए यानी टाइम प्रमोट हो सकती है यह थोड़ा सा सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि टीम को किस टाइप का रिक्वाइड रन रेक चाहिए तेजी से रन चाहिए तो इनको भेजा जाएगा ज्यादा तेजी से रन नहीं चाहिए तो रिचल हैंस इनको उपर आएंग बॉलर्स खेल रहे हो तो छोड़के इनके जगे पर आप सेफाली वर्मा को फिर ले सकते हो ठीक है यह चीज़ ध्यान रखना जी है रिस खेलेंगे तो उतनी अच्छी आप्शन है बॉलिंग मिलता नहीं है सदर लेंड पे अच्छी आप्शन नहीं रहेंगी तो परफॉर के डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्षन में दे दिया है तो जल्दी से जाहिए और जूड जाहिए बिल्कुल फ्री है जैस जोनेसन विकेट टेकिंग बॉल है थोड़े से रंच भी बना लेती है कभी कबार दत में भी आती है अब ही लास्ट मैच जो इन्होंने खेला आ आप चाहिए तो गार्डनर के जेगे पर इनको ट्राइब कर सकते हो क्योंकि हो सकता है फिर गार्डनर नंबर अब बॉलर्स अगर काउंट करेंगे और अच्छा खासा बॉलर खेल रहें तो चेजिंग में साहिद इनको बल्ले बाजी करने का भी मुआकर ना मिले और लेकिन मैंने अभी के लिए गार्डनर को लिया है अगर फरस्ट इनिंग में बॉलिंग करेंगी तो फिर मेगन इसकर्ट को ट्राइब कर सकते हो क्योंकि मेगन इसकर्ट एक विकेट टेकिंग बॉलर है एक्सपिरेंस गेंद बाजे दथ में आ सकते हैं और एक चीज हो ऐसा इंडियन टीम के अगेंस रिकॉर्ड बीन का सबसे भैतर है पूनम याद हो इंडियन टीम की हाइस्ट विकेट टेकर है लेकिन अभी इनका रेजेंट फर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है लास्ट मार्च में तीन मज में साइथ विकेट लेस गई है बट एक विकेट टे अपने पेक्ष के लिए जानी बाते है इनके पास अच्छा खासा पेस रहता है उससे यह कभी भी अछ खासे विकेट से बीट करके अगर आगर पहले निकाल के लिए उनकों फोड नहीं सकते तो दी ब्राउन ए Harry आप ट्रम पूNoerson ठोटी थो एनकोट साथ लेकिन इनकी ओवर्स कभी भी कड़ जाते हैं ये चीज़ ध्यान रखना तो एक रिस्क बना रहेगा खेलिंगी भी तो रेनुका सिंग का भी फॉर्म अच्छा था सिलंकन टीम के अगेंस उडियाई में लेकिन टीटी में एक एक विकेट लिया था हलाकि इंडियन टीम इनको लेकिन बेहत्मुनी ये भी अच्छी उप्षन है अब मैंने आपको बताया था ग्रेंड लिग में आप मंधाना अलिसा हली और भी जो प्लेयर्स जैसे दीपति शर्मा गाड़नर इन लोग को ट्राई कर सकते हैं सारी चीज़े आपको एक्सप्रें कर दिए कौन सा प्लेयर चनल से जुड़ जाना वहाँ पर आपको बता दिये जाएगा फाइनल डिसीजन किस तरीके से मैंने लिया हुआ है तो उसके लिए आप टेलिराम से जुड़ जाना जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्षन के सबसे पहले कॉमेंट में दे दिया गया है तेंक्यू सो मच ये वीडियो वाच कने लिए दोस्तों जैहिंद